हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ हाई नेक कॉलर की कटिंग एंड स्टिचिंग। बहुत ही इजी वे में बताऊंगी मैं हाई नेक कॉलर की कटिंग एंड स्टिचिंग। तो आप ये देख सकते हैं कि मैंने इस टाइप की कुर्ती पे इसको बनाया हुआ है। तो मैं आपको बताऊंगी इसमें कि आप कैसे हाई नेक कॉलर बना सकते हैं बहुत ही ईजी वे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हुए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूँगी उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, इसमें मैंने ये जो मैं जिस कुर्ती में बना रही हूँ उसका जो बैक का और फ्रंट का पार्ट है, इसको मैंने चारों तरफ से उसका टॉप पार्ट जो था उसको मैंने कच्चा कर लिया है। मेन फैब्रिक इसमें अटैच कर लिया है, पूरे में बड़ी सिलाई लगा ली है। अब इसमें हमने गला कट नहीं किया है तो अब हम इसमें गला कट करेंगे। तो ये देखिए, ये जो मैं साइज़ है वो मैं तीस साइज़ का बना रही हूँ। अभी देखिए यहाँ से हमें शोल्डर लेने हैं, तो जो मैंने शोल्डर लिए हैं वो मैंने साढ़े छः इंच लिए हैं। अगर आप बड़े साइज़ का बनाएँ तो आप सात इंच शोल्डर लें। अब ये देखिए यहाँ से हम गले की चौड़ाई लेंगे, तो गले की चौड़ाई मैंने ढाई इंच ली है और इसकी जो डीपनेस है वो हम लेंगे तीन तीन इंच लेंगे हम गले की डीपनेस। और इसके बाद यहाँ से हम गले की डीपनेस तीन इंच लेने के बाद यहाँ से हमें ढाई इंच पे चौड़ाई का निशान लगा देना है। इस तरह से एक बॉक्स बना लेना है। और अगर आप बड़े साइज़ का बना रहे हैं तो शोल्डर आप वहाँ से जहाँ से हमने ढाई इंच लिया है वहाँ से आप तीन इंच लें और नीचे भी तीन इंच ही लें अगर आप बड़े साइज़ का बना रहे हैं। इस तरह बनाने के बाद आपको राउंड राउंड शेप दे देना है, जिस तरह से आप नेक ड्रॉ करते हैं सेम उसी तरीके से। ये देखिए इस तरह से मैंने नेक ड्रॉ किया था, इस तरह से इसको कट कर लिया। अब हम इसमें बैक पार्ट पे निशान करेंगे। तो ये देखिए गले की जो चौड़ाई है इसमें भी हम ढाई इंच ही लेंगे, जो सामने फ्रंट वाले में लिया था उतना ही आपको इसमें भी लेना ढाई इंच। और इसकी जो डीपनेस है वो हमें आधा इंच लेनी है बैक वाले पार्ट में, ध्यान रखना है आपको। बैक वाले में आपको जो डीपनेस है वो आपको खाली आधा इंच के आसपास ही लेनी है। इस तरह से राउंड शेप करते हुए इसको कट कर लेंगे और जो हमने नेक कट किया है उस पर हम सिलाई लगा लेंगे, जिससे हमारा जो लाइनिंग वाला और जो अस्तर है वो आगे पीछे ना हो, इसलिए इस तरह से इसको अटैच कर लेंगे बड़ी सिलाई लगाते हुए। ये देखिए इस तरह से अटैच करने के बाद ये जो हमारा बैक पार्ट है इसमें हम एक पट्टी लगाएंगे पीछे से खुला रखने के लिए। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा कोई डीप गला भी बना सकते हैं या छोटा जिप भी लगा सकते हैं पीछे साइड। तो ये देखिए मैंने इसकी जो पट्टी ली है उसकी जो चौड़ाई है वो मैंने दो इंच ली है और इसकी जो लंबाई है वो मैंने साढ़े चार इंच लिया है। ये देखिए, और इसको आपको क्या करना है, बैक पार्ट को एकदम बराबर रखते हुए इसमें सेंटर से आपको निशान लगाना है। ये देखिए बैक पार्ट को बराबर करते हुए जितनी लंबी हमारी पट्टी उतने लंबा आपको एक निशान लगा लेना है चौक से। ये देखिए यहाँ पे इस तरह से निशान लगाया है। ये देखिए, और जो मैंने पट्टी ली थी उस पर भी उसका जो सेंटर करते हुए उस पर निशान लगा लिया था। पहले हमें उस पर सेंटर पे निशान जो हमने लगाया था उस पर सिलाई लगानी है। देख सकते हैं हम जैसे कि मैं लगा रही हूँ सेम इसी तरीके से जो आपने निशान लगाया था पहले आपको उसको अटैच कर लेना है। इसके बाद क्या करना है आपको, इसके बाद आपको चारों तरफ से एक घोड़े की सिलाई करते हुए चारों तरफ से इस तरह से आपको पूरे में, जैसे कि मैं दिखा रही हूँ, चारों तरफ से एक घोड़े की सिलाई लगाते हुए पूरे में सिलाई लगा लेनी है। देखिए इस तरह से। अब इसके बाद जो हमने बीच वाली जो सिलाई लगाई थी उसको कट कर देंगे। ये देखिए इसको कट करने के बाद इसको आपको फोल्ड करना है बाहर साइड से। तो इसको जैसे हम हाई पट्टी फोल्ड करते हैं उस तरह से फोल्ड करनी है। मेरे को बस इसी ज़्यादा चौड़ी पट्टी नहीं ली थी मैंने, थोड़ी सी नॉर्मली चौड़ी पट्टी ली थी, तो इसलिए इतनी चौड़ी पट्टी लेते हुए आपको इस तरह से बाहर साइड फोल्ड करना है। जैसे हम हाई पट्टी लगाते हैं सेम उसी तरीके से करते हुए आपको इसको अटैच कर लेना है पूरे में। इसलिए ये पट्टी इसलिए लगा रहे हैं, जब हम अपना हाई नेक कॉलर पूरा पैक करेंगे ना तो जब हम पीछे साइड से खोल लेंगे तो हमें पहनने में प्रॉब्लम नहीं आएगी, इसलिए मैंने इसको इतना खुला हुआ रखा हुआ है।
ये देखिए, इस तरह से आपको खुला हुआ रखना है। देखिए, आप देख सकते हैं कि हमारी जो पट्टी है वो लग गई है। अब हम इसमें शोल्डर जॉइंट कर लेंगे इस तरह से आपको राइट पे रखते हुए। इस तरह से आपको आर्मोल साइड से शोल्डर को बराबर रखते हुए इधर से आपको जॉइंट करना है, जैसे कि मैं दिखा रही हूँ। आर्मोल साइड से ही आपको जॉइंट करना है, आगे साइड से नहीं करना है। तो आर्मोल साइड से बराबर करते हुए दोनों शोल्डर को आपको जॉइंट कर लेना है। ये देखिए जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरह से आपको दोनों में सिलाई लगा लेनी है डबल। ये देखिए इस तरह से जॉइंट करने के बाद आपको क्या करना है, जो एक्स्ट्रा जा रहा हो हल्का सा पीछे वाले जो नेक पे उसमें हल्का सा शेप दे देना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ से हल्का सा जा रहा था मेरा तिरछा, तो उसको हल्का सा शेप देने के बाद आपको इसको पूरा बराबर कर लेना है। ये देखिए इस तरह से करना है बराबर रखते हुए, जो हल्का सा एक्स्ट्रा जा रहा था उसको हमने छांट लिया है। ये देखिए इस तरह से छांटने के बाद आपको पूरा नेक को मेज़र कर लेना है कि आपका नेक कितना आ रहा है। इस तरह से हम कॉलर कट करेंगे। तो ये देखिए हमारा साढ़े सात आ रहा था, तो ये देखिए हमारा पंद्रह इंच के आसपास आ रहा था ये कॉलर। तो ये देखिए इसके लिए हमें पहले जो कॉलर के लिए हमने पट्टी कट कर ली है अलग से, और हमने इसके लिए जो कैनवास पट्टी हमने लिया है वो भी कट कर लिया है। ये देखिए इस तरह से आपको पूरा मेज़र कर लेना है पहले अच्छे से। ये देखिए आप देख सकते हैं इसको मैंने मेज़र कर लिया था। ये देखिए इसमें आया है हमारा साढ़े सात। ये देखिए मैंने एक पट्टी ली हुई है और ये कैनवास पट्टी लिया है हमने। अभी देखिए जो पट्टी की चौड़ाई है इसको हमने साढ़े चार रखा हुआ है और इसकी जो लंबाई है वो मैंने एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ही रखी हुई है। ये देखिए ये मैंने अभी नौ इंच लेके बाद में हम उसको कट कर देंगे जो भी हमारा एक्स्ट्रा जा रहा है। तो इसमें लाइनिंग और मैंने मेन फैब्रिक में पूरा जॉइंट कर लिया है इसको। ये देखिए इस तरह से आपको पूरे मैंने चारों तरफ कच्चा कर लिया था। ये हमने कैनवास पट्टी ली हुई है। ये देखिए इसकी जो लंबाई मैंने रखी हुई है, देखिए टू फोल्ड में रखा हुआ है। तो हमारा साढ़े सात आ रहा था टू फोल्ड में हमारा पूरा कॉलर, तो साढ़े सात आ रहा था। उसमें मैंने आधा इंच एक्स्ट्रा ही लिया हुआ है, आधा थोड़ा हमारा दबने में जाएगा। इसकी जो चौड़ाई है वो हमने डेढ़ इंच लिया हुआ है कैनवास पट्टी की। ये देखिए अभी हमने खुले भाग से यहाँ से हल्का सा राउंड शेप दे दिया है कॉलर को। ये देखिए देख सकते हैं इस तरह से हमने राउंड शेप दे दिया है। तो जो हमने राउंड शेप दिया है इसको हम कट कर लेंगे। ये देखिए जिस तरह, ये देखिए इस तरह से आपको इसको कट कर लेना है। ये देखिए अगर आपको कैनवास आपको चौड़ा लग रहा हो, अगर डेढ़ इंच आपको कॉलर ऐसा लग रहा है कि आपको चौड़ा जा रहा है, तो आप उसको हल्का सा सवा इंच के आसपास भी रख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से रखने के बाद अब हमने ये जो पट्टी ली हुई है इसको इस तरह से आपको उल्टे भाग में फोल्ड करनी है। ये देखिए इस तरह से फोल्ड करनी है। यहाँ से हमें ये जो कैनवास पट्टी हमने कट करी है उसको इस तरह से रखना है। और ये देखिए जो राउंड वाला हिस्सा है वो आपको ऊपर रखना है और बंद भाग से इस तरह से जिस शेप में आपने रखा है उस तरह से आपको पूरा किनोर पर पूरे में सिलाई लगा लेनी है। देख सकते हैं आप बिल्कुल किनोर पर ऊपर साइड से लगानी है हल्की हल्की सी। ये देखिए इस तरह से आपको पूरे में सिलाई लगा लेनी जिस शेप में आपका कटा हुआ कोई कैनवास है इस तरह से। ये देखिए मैंने पूरे में सिलाई लगा ली है। इसके बाद आपको जो एक्स्ट्रा फैब्रिक जा रहा है पीछे साइड से, ये देखिए कैनवास आपकी जो सिलाई है वो ना कटे, उस पर कट ना लगे। इसके बाद आपको जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको काट लेना है। इस तरह से आपको फोल्ड कर लेना है कैनवास को। और ये ऊपर से हमें किनोर पे बिल्कुल एकदम फ्रेश सिलाई लगा लेनी है एक साइड से कैनवास को। नीचे जो जो हमारा फैब्रिक है वो उसको नीचे करते हुए अच्छे से पूरा बराबर करते हुए एक जैसे लाइन करते हुए इसको पूरे में हमें सिलाई लगा लेनी है। जैसे कि आप देख सकते हैं इस तरह से आपको पूरे में इसमें सिलाई लगा लेनी है कैनवास पे।
ये देखिए, इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। अभी हमें यहाँ से नीचे साइड से हमने पक्का नहीं किया और इधर नीचे साइड सिलाई नहीं लगाई, वो हम बाद में ये देखिए यहाँ से हमें हल्का सा खोल लेना है। और ये जो हमारा कैनवास वाला जो साइड है, उधर साइड से एक साइड से हमें ये फैब्रिक को फोल्ड कर लेना है। ये देखिए, एक साइड हम फैब्रिक को फोल्ड नहीं करेंगे, वो हम अभी कॉलर लगाएँगे कुर्ती में, उसमें अटैच करेंगे और एक साइड से आपको पूरे में इस तरह से करते हुए कैनवास के ऊपर सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ, सेम इसी तरीके से ही करिएगा। ये देखिए, इस तरह से आपको करते हुए पूरे में आपको कैनवास पे सिलाई लगा लेनी है एक साइड से। ये देखिए, जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं दिखा रही हूँ आपको, इस तरह से करते हुए आपको पूरे में सिलाई लगा लेनी है। और ये देखिए, आप देख सकते हैं हमारे जो कॉलर है वो कुछ इस तरह से बन गया है। ये देखिए, अब हम इसको अटैच करेंगे, हमारी जो कुर्ती पे अटैच कर रहे हैं उसको पहले हम इस तरह से मेज़र करके देख लेंगे कि पूरा हमारा बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कि आपका कॉलर बड़ा छोटा जा रहा है। तो पहले इसको इस तरह से हम मेज़र करके देख लेते हैं पूरा बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो मेरा जो कॉलर वो पूरा फिक्स आया है, ये देख सकते हैं आप, पूरा फिटिंग का आया है। आपको इस तरह से इसको लगाना है कि जो हमारा कैनवास वाला साइड है वो हमारे सामने साइड रखना है और जो हमारा फैब्रिक वाला साइज़ है वो हमें नीचे साइड रखना है। तो आपको ध्यान रखना है अंदर साइड ये जो हमारा कैनवास वाला साइज़ है वो ऊपर आना चाहिए, वो हमारा सामने रहेगा फ्रंट में, तो वो उससे जो लुक है वो अच्छा आता है। तो ये देखिए आपको क्या करना है, आपको पहले अपनी कुर्ती को उल्टा रख लेना है और ये देखिए जिधर से हमें ये जम लगाना है, देख सकते हैं आप किस तरह से मैंने लगाया है। जो हमारा फैब्रिक वाला, ये देखिए इस तरह से आधा इंच से अगर आपका एक्स्ट्रा जा रहा हो तो उसको आप छाँट लें। तो ये देखिए मैंने जो एक्स्ट्रा जा रहा था उसको छाँट लिया है फैब्रिक को। अब आपको जो फैब्रिक वाला साइड है वो आपको नीचे साइड रखना है, आपको ध्यान रखना है। उल्टा रखते हुए आपको जिस भी कुर्ती में आप ब्लाउज़ में लगा रहे हो उस तरह से आपको उल्टा रखना है उल्टा। ये देखिए ये जो फैब्रिक वाला साइड था उसको हम नीचे साइड यहाँ से रख लेंगे, इस तरह से पूरे में इसमें सिलाई लगाएंगे यहाँ से किनोर से। और इसके बाद जब हम उसको सीधा करेंगे ना तो जो हमारा कड़क वाला जो कैनवास वाला साइज़ है वो हमें सामने फ्रंट में मिल जाएगा, तो उससे जो लुक है वो काफ़ी अच्छा आता है। तो ये देखिए पहले आपको इस तरह से करते हुए पूरे में आपको इसमें पूरे कॉलर पर सिलाई लगा लेनी है, जैसे कि मैं लगा रही हूँ। सेम इसी तरीके से आप उसको पक्का करते हुए अच्छे से इसमें पूरे में आपको सिलाई लगा लेनी है। देखिए इस तरह से करते हुए आपको पूरे में अच्छे से आराम से इसको पूरे में सिलाई लगा लेनी। आप चाहें तो पहले आप इसमें बड़ी सिलाई भी लगा सकते हैं, क्योंकि आप बड़ी सिलाई लगाएंगे तो अगर आपको कॉलर सही से नहीं लगेगा तो आप उसको खोल भी सकते हैं। तो आप पहले बड़ी सिलाई लगाएं, इसके बाद ही में आप छोटी सिलाई लगाएं। तो ये देखिए पहले मैं हमेशा बड़ी सिलाई लगाती हूँ कि हमारा कॉलर अगर लगने में कुछ प्रॉब्लम आ जाए तो उसको हम बाद में खोल के सही भी कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से रखते हुए आपको पूरे में कॉलर में सिलाई लगा लेनी है, जैसे कि मैं दिखा रही हूँ। जितना हमने मार्जिन लिया था उतना ही आपको पूरा दबा देना है मार्जिन। ये देखिए जितना हमने आधा इंच के आसपास मार्जिन लिया था वो हमने पूरा ही दबा देंगे इसमें, हम जो जितना हमारा मार्जिन है उसको पूरा दबाने के बाद साइड में जितने हम इधर साइड पक्का कर लेंगे नीचे साइड से, ये देखिए इस तरह से पक्का कर लेंगे। और ये देखिए कुछ इस तरह से हमारी जो सिलाई है वो लग गई है। अब हम इसको अंदर साइड बाहर साइड सीधा कर लेंगे। और ये देखिए जो हमारा कैनवास वाला साइड था वो उसको ऊपर ऊपर करते हुए पूरे में सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए इस तरह से करते हुए आपको पूरे में सिलाई लगा लेना। ध्यान रखना है आपको जो एक्स्ट्रा मार्जिन है वो आपको सारा अंदर साइड करते हुए पूरे में इसको आपको सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए इस तरह से पूरे अंदर करते हुए इस तरह से मार्जिन को आपको पूरा, ये देखिए इस तरह से अंदर करते हुए और पूरे किनोर पे आपको सिलाई लगा लेनी है, ध्यान रखना। ये देखिए इससे क्या है कि जो हमारा कैनवास वाला साइड है ना वो बाहर साइड आ जाएगा, तो इससे क्या जो लुक है वो बहुत अच्छा आता है कैनवास से। और ये देखिए जो एक्स्ट्रा वाला जो फैब्रिक था वो हमारा अंदर भी जा रहा है, सारा अंदर करते हुए फिनिशिंग से एकदम किनोर पर हम सिलाई लगा लेंगे इसमें। ये देखिए इस तरह से ही आप कॉलर लगाइएगा, बहुत आसान है, तो इसको ज़रूर आप ट्राई करिएगा। और ये जो हमने फैब्रिक वाला साइड था ना वो हमने अंदर साइड रखा हुआ है और कैनवास वाला साइड है वो हमने ऊपर साइड रखा हुआ है। इस चीज़ का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। और इस तरह से करते हुए आपको पूरे में कॉलर में सिलाई भी लगा देनी है जो हमने नीचे साइड छोड़ के रखा था। यहाँ पे यहाँ पे भी हम सिलाई लगा देंगे, पक्का कर देंगे इसको। ये देखिए जिस शेप में था उस शेप में हम पूरे में सिलाई लगा के इसको पक्का कर देंगे। इस तरह से हमारा जो कॉलर है वो लग के रेडी हो चुका है। तो मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो ये देखिए जो हमारा कॉलर है इसको जैसा फैब्रिक था उसको धागे थे उसको हम छाँट लेंगे पहले। और ये देखिए यहाँ से हम कोने पे पहले पक्का कर देते हैं इस तरह से। और देखिए जो भी धागे आगे हैं वो आपको छाँट लेना, फिनिशिंग से आपको इसके जो जितने भी धागे जा रहे हैं उसको कट करना है। और ये देखिए जो हमारा कॉलर है वो बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। देख सकते हैं आप कितना फिनिशिंग से हमारा कॉलर लगा है। ये देखिए ये देखिए हमारा हाई नेक कॉलर है वो बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। तो आप देख सकते हैं कितनी ईजी वे में मैंने आपको बताने की कोशिश करी है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूंगी उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। Thanks for watching, bye bye.